अनुदेशक शिक्षा मित्र एवं अन्य शिक्षकों की मांगों को लेकर एक बड़ा धरना हो रहा है। ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। तीस को धरना और तीस को ही सरकार बड़ी घोषणा करने वाली है। क्या है पूरा समाचार? इससे पहले एक छोटा सा निवेदन है आप सभी से कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए और कमेंट ज़रूर करें। शुरू करते हैं पूरा समाचार क्या है। साथियों, जल्द बढ़ सकता है शिक्षा मित्र, अनुदेशक और आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं का मानदेय। योगी सरकार शिक्षा मित्र, अनुदेशकों, आंगनवाड़ी और आशा कार्यकर्ताओं के मानदेय में वृद्धि कर सकती है। ये जल्द से जल्द फैसला होने वाला है। इसे लेकर बुधवार को बैठक हुई, उसमें फैसला लिया गया। अब घोषणा करने की बारी है। इसमें शिक्षा सहित कई विभागों के अधिकारी मौजूद रहे। हालांकि अभी इस पर ठोस निर्णय नहीं हो सका है। इस संबंध में जल्द फैसले की उम्मीद है। सरकार बजट में भी इसे लेकर प्रावधान कर चुकी है। वही शिक्षा मित्र, अनुदेशक। एक और समाचार यहाँ पर व्हाट्सएप के माध्यम से मिल रहा है और सभी ग्रुपों में ये वायरल हो रहा है। प्रिय अनुदेशक साथियों, नमस्कार। अनुदेशक शिक्षा मित्र नियमितीकरण पर अभी शासन में कोई सकारात्मक प्रक्रिया प्राप्त नहीं है। प्राप्त जानकारी के अनुसार अनुदेशक शिक्षा मित्र मानदेय वृद्धि पर निदेशालय व शासन में लगातार बैठक चल रही है। आपका साथी राकेश पटेल, प्रदेश अध्यक्ष, पूर्व माध्यमिक अनुदेशक कल्याण समिति। साथियों, कह सकते हैं कि आपको पूर्व में बता चुका हूँ, तीस नवंबर एक अहम दिन हो सकता है शिक्षा विभाग के लिए एवं साथ ही अन्य विभागों के लिए। इस दिन सबसे पहली बात तो धरना प्रदर्शन होने जा रहा है लखनऊ में, जिसमें समस्त संविदाकर्मी, शिक्षक, अनुदेशक, शिक्षा मित्र प्रतिभाग करेंगे, शिक्षक प्रतिभाग करेंगे, अपनी मांगों को लेकर सरकार तक अपनी आवाज़ पहुंचाने के लिए उसके उद्देश्य से ये कार्यक्रम किया जा रहा है, जिसमें अपनी अपनी मांगों को सरकार तक वो ज्ञापन के रूप में पहुंचेंगे पहुंचाएंगे साथियों। और इसी के साथ आपको बताना चाहेंगे, इसी दिन एक बड़ी घोषणा हो सकती है जिसका समाचार सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। मैं आपको बताना चाहूँगा, ये हृदयेश दुबे जी हैं और इन्होंने ट्वीट किया है, मानदेय बढ़ोतरी के प्रस्ताव को शासन से हरी झंडी, तीस नवंबर तक शासनादेश जारी होने की प्रबल संभावना। हृदयेश दुबे, इन्होंने इसको ट्वीट किया है और ट्विटर के माध्यम से समाचार प्राप्त हुआ है। तो इन्होंने साफ जाहिर किया है कि तीस नवंबर तक शासनादेश जारी हो जाएगा। मतलब जो भी सूचना या जो भी मानदेय वृद्धि होगी, कह सकते हैं कुछ भी अनुदेशक और शिक्षा मित्रों से संबंधित सरकार का घोषणा होगा या उसका फैसला होगा या निर्णय जो लिया होगा, उसका शासनादेश के रूप में हम लोगों को समाचार मिलने वाला है तीस को।
तो देखिए, समय बहुत कम है, इंतज़ार करते हैं, तीस को भी देखते हैं और बने रहिए हमारे साथ अनुदेशक न्यूज़ पर। एक समाचार और हम आपको यहाँ पर बताना चाहेंगे, सरकार जनवरी में दे सकती है सरकारी कर्मचारियों को बड़ा तोहफा, इतना बढ़ेगा वेतन। ये एक समाचार आ रहा है और इसे डायरेक्ट मोदी जी ने कहा है, ये तोहफा दे सकते हैं सरकारी कर्मचारियों के लिए। अब इसमें ध्यान देने योग्य ये बात है कि वो सरकारी कर्मचारी संविदा कर्मी भी हैं, इसमें ऐड या नहीं, ये आपको जल्द क्लियर किया जाएगा कि क्या तोहफा होगा सरकारी कर्मचारियों को, क्या उसमें अनुदेशक, शिक्षा मित्र, आंगनबाड़ी, अन्य लोगों को भी जोड़ा जाएगा या नहीं। आगे एक और समाचार है जिसको हमने प्राइमरी का master dot com master dot com से लिया है। बसपा सुप्रीमो से मिले उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती अभ्यर्थी। लखनऊ शिक्षक भर्ती में आरक्षण को लेकर आंदोलन कर रहे अभ्यर्थियों ने बुधवार को पूर्व मुख्यमंत्री व बसपा सुप्रीमो मायावती के आवास पर जाकर उनका समर्थन मांगा। पूर्व मुख्यमंत्री जी ने मिलने की मांग को लेकर अभ्यर्थी आवास के सामने बैठ गए। हालांकि कर्मचारियों ने पूर्व मुख्यमंत्री तक अभ्यर्थियों का संदेश पहुंचाया। देखने योग्य ये बात है कि पूर्व मुख्यमंत्री क्या उनको आश्वासन देंगी, किस तरह का उनको समाचार मिलेगा पूर्व मुख्यमंत्री मायावती जी के द्वारा। और अभ्यर्थी वीरेंद्र यादव ने बताया कि पूर्व मुख्यमंत्री जी ने उन्हें और मुक्ता कुशवाहा को मिलने के लिए बुलाया। दोनों ने आरक्षण में हुई गोलमाल की हकीकत उन्हें बताई। उन्होंने आश्वासन भी दिया। इससे पहले सभी केंद्रीय मंत्री अनुप्रिया पटेल के आवास पर भी गए। पूर्व मुख्यमंत्री से मुलाकात करके लौटते अभ्यर्थियों को पुलिस रोकने लगी। सभी को इको गार्डन में छोड़ दिया गया है। साथियों, ये समाचार लखनऊ से आ रहा है। वीडियो के साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, एक रिक्वेस्ट फिर से करना चाहूँगा, कुछ भाई हमारे चैनल पर हैं लेकिन वो सब्सक्राइब नहीं किए हैं। मेरा निवेदन है आप हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें कि आपकी प्रतिक्रिया क्या है, ताकि हम सेल्फ मोटिवेट हो सकें या कुछ हमारे अंदर कमी है तो उसको पूरा कर सकें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वी से।